बोग लगाने से किनी जेत्ली कुन्यों में ब्रदी होती है। अगर बोगनाएं बहुत जीवन में हैं, कस्थ हैं, तक्रिक हैं, आस्वकलताई हैं, तो बोग लगाई हैं, बोगनाएं मिटाई हैं। बोग में बड़ी तासत हैं, बोगनाओं को समाप्त करनी हैं, पर अपने मन के भाव को जरूर चेक कर लेना कि में कैसे भाव से लगा रहे हैं। क्योंकि भाड़ा केवल, केवल, केवल बावना का मिदेगा लाए। और वही भाड़ा मेरे पुण्यों में व्रत्नी गर्काई लीजे, पुण्यों को बढ़ाएगा। वैसे भी संसार में देखिए, जब किसी के ओपर कोई ग्रहेचारी आती है, कोई विकदा, असंकत आता है, तो वो अपने गुरूओं के पास, जोतिस आचारियों के पास पोचता है, राइस कना लेने के लिए बड़ी ग्रहेचारी, नक्षत्र खराब हो गए, राभू बैक के अस्तर नहीं आ दिया, मुझ तो उपाय बताओ, अब जब एड़ाइस देने जाते हैं, प्रॉपित के ध्यां से आजिस बात को विचार कीजिए न, यही जेतनी वो भी कुछना कुछ उनके हाद से पुन्ये कराते हैं, राइट? चुरियों को खिला देना, बंदिर में च कराते हैं इसे, ताकि इनके हाद से एक तरफ पुन्ये का प्रभावु बढ़ जाए, तो बोवन आए पुरिसी मूझे ना जाए, पात का प्रभाव से सामने ए, इस्ती वजह से बोवना आए, जो बोवन दावन हो जाए, वर जैसे ही कुन्ये का प्रभाव उबढ़ेगा, पाक्ता प्रहाव नीचे आ जानेगा वो गराएं खत्म हो जाएं लिए इसलिए कराते हैं लेकिन वो अल्ब कालीर पैटो जार देने जानेगा उसके बाद ये कोई कंडिशन है अरे किया कफ़र कुछ असतर लगा भी था लेकिन फिर कुना कुना हो इस पी यहां जो हम बाबा के प्रती करते हैं ये सबाकाली रिस्ट सर्था है क्योंकि ये भोग कौन से दिन लगाया जाता है विशेष भोग जो लगता है ये कौन से दिन लगता है सद्गुरुवार सद्गुरुवार दूसरा शब्द क्या है दूसरा नामी क्या है सद्रूर बार का रस्पति बार, सिंस्क्रिप का शब्द है ये, संदेवी शेथी जी इसका क्या बने न, बरच पलश्पति, बरच शेथ पती को भोग लगाते हैं हम, अब इनी ये पनी कुन्य कैसे बढ़ता है देखे, आपने अपने धर में खोदा होय कुछ दिन के बाद आपने देखा इनी मुर्जा रहा है, क्या करोगे भी जेटी? पुरा नहीं, पानी दातों के कहा? जड़ नहीं सुपी देंजी? जड़ नहीं मुर्जा रहा है, आपने मुर्जाय हैं है, पट्टे देखे, फूल देखे, कलिया सेथी, लेकिन ज़़ नह जड़ में डाल रहे हैं, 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 जड़ में ड पुरे व्रक्ष में पैल जाता है, अब यह जिन जब आप देखोगे, जो गुर्जाय होगे, पट्टे पूल कलियांती को क्या हो जाएंगे, जब की जल कहा डादा, नीचे, और परठाव कहा दिखा, उंतर, व्रक्ष पती, ये स्रिष्टी भी एक तल्क व्रक्ष है, मनुश जब हम अतनी भावनाओं का जल उस शिर्ण को अर्वित करते हैं, तो उसका प्रभाव तो मैकि पूरे व्रक्ष में पहुँच जाता है, और जब उसका प्रभाव मेरे पास आता है, तो एक का बहु बुणा रुख में धितन दिलता है और यह हों से मेरे पुन्य व्रद्धी होना शुभु दिलता है